नवरात्रि फ़ंक्शन के दौरान अरमान और अभीरा को मिला माता रानी का आशीर्वाद, उड़े विद्या के होश और यहीं पर आएगा सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अभीरा रूही की प्रेग्नेंट होने की न्यूज़ से काफ़ी ज़्यादा खुश और इमोशनल हो जाएगी तो वहीं अभीरा अपनी पूरी कोशिशों में लग जाएगी कि वो कैसे रूही को खुश रखे और कैसे उसका ध्यान रखे। लेकिन अभीरा के सारे एफर्ट्स पर बार बार विद्या के पानी डाल देती है और उसे नीचा दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ती है। जहाँ पोद्दार निवास में नवरात्रि की पूजा जोरों शोरों से रखी जाएगी तो वही पूरा परिवार नाचते गाते पूजा में शामिल होगा और हर कोई खुशी खुशी पूजा एंजॉय कर ही रहा होगा कि तभी अचानक से अभीरा हो जाएगी बेहोश। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहाँ रूही कोशिश करेगी अरमान और अभीरा की दूरियों को कम करने की और उनके बीच जो प्यार था, जो बॉन्डिंग थी, उसे वापस लाने के लिए तो वहीं दूसरी तरफ़ नवरात्रि की पूजा के दौरान अभीरा अचानक से बेहोश हो जाती है, जहाँ डॉक्टर अभीरा का चेकअप करते हैं और ये बड़ी खुशखबरी पूरे परिवार को देते हैं कि अभीरा प्रेग्नेंट है, जहाँ दादी सा के तो खुशी के ठिकाने ही नहीं रहते हैं और वो खुशी से झूम उठती है, लेकिन वहीं विद्या के तो होश ही उड़ जाते हैं। जी हाँ, यहाँ पे नवरात्रि के स्पेशल एपिसोड में अभीरा हो जाएगी बेहोश, जिस वजह से विद्या उन दोनों से नाराज़ थी और उसकी नाराज़गी के चक्कर में अरमान और अभीरा एक होते हुए भी कभी एक नहीं हो पाए, साथ होते हुए भी कोसों दूर रहे। तो फाइनली अब उसका सोल्यूशन निकलेगा, क्योंकि डॉक्टर अभीरा की प्रेगनेंसी को लेकर करेंगे बहुत बड़ा खुलासा। वेल, अरमान और अभीरा की लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिलेंगे। तो वही दोस्तों, आप सब कितने एक्साइटेड हैं अरमान और अभीरा को इस न्यू टेस्ट में देखने के लिए नवरात्रि फ़ंक्शन के दौरान, हमें ज़रूर बताएँ।